Hello everyone, I Jyoti welcome you all on Do or Die for Study channel. आज हम लोग करने वाले हैं class 3 evs environment studies से Chapter 15 making pots. तो चलिए इसको देख लेते हैं। Once there was a sparrow called Foodigudi and a crow called Bhanate. They were fast friends. One day Bhanate said, Oh Foodigudi, if you lay eggs first then I will eat them, and if I lay eggs first then you can eat them. Agreed? Foodigudi agreed. एक बार एक स्पैरो थी, उसको, उसका नेम था फुडी गुडी, और एक था कौवा, उसका नेम था भनाटे। वो दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे। एक दिन कौवे ने अपनी दोस्त स्पैरो से कहा, फुडी गुडी से कहा, अगर तुम पहले अंडे दोगी तो मैं उन्हें खा जाऊंगा, और अगर मैंने अंडे पहले दिए तो तुम उन्हें खा लेना। सहमत हो इस बात से? तो फुडी गुडी एग्रीड हो गई, मान गई। A few days later, Foodigudi laid an egg. कुछ दिनों के बाद फुडी गुडी ने एक अंडा दिया। Bhanate said, Give me your egg, I will eat it. Do give it, give it, give it. तो बनाटे ने कहा कि तुम मुझे अपना अंडा दो, मैं उसे खाऊंगा। मुझे दो, मुझे दो, इसे मुझे दो। फुडी गुडी was scared. फुडी गुडी डर गई थी। She said, Yes, but I want you to first go and wash your beak in the river. फुडी गुडी ने कहा कि पहले तुम नदी में जाओ और वहाँ से अपनी चोंच धो के आओ। Bhanate went to the river bank and said to it, O river. तो रिवर ने कहा, Yes brother. Bhanate, O river, please give me some water. Bhanate ने रिवर से कहा कि मुझे कुछ पानी दो। उसने कहा, With cold water I will wash my beak. It egg is what I seek. जो कौवा था ना, उसने नदी से कहा कि तुम्हारे ठंडे पानी से मैं अपनी बीक धोऊंगा। बीक कहते हैं चोंच को, क्योंकि उसको अंडा खाना है जिसको वो देख रहा है। तो रिवर ने कहा, But how will you fill water, get a pot. तो उसने कहा, लेकिन तुम पानी कैसे भरोगे, एक पॉट लाओ। तो इसलिए भनाटे पॉटर के पास गया और जो पॉट को बनाता है ना, उसको पॉटर कहते हैं। ये देखिए, ये व्हील पे पॉट बना रहा है। क्या आप कभी विजिट करने गए हैं पॉटर के पास, जहाँ पर पॉटर्स पॉट बनाते हैं?
आप ज़रूर देखने जाइएगा। Bhanate went to the potter and said, Bhanate potter के पास गया और कहा, O potter please give me a pot. O potter मुझे पॉट दे दो। ये होता है पॉट। ये पहले इस तरह से मिट्टी से बनाए जाते हैं, क्ले से, और फिर बाद में इनको आग में पकाया जाता है। तो इस तरह से ये पॉट तैयार हो जाते हैं। और फिर इसमें जब पानी भर के रखते हैं ना, तो वो ये कभी भी ख़राब नहीं होता, क्योंकि ये अच्छे से पक चुका होता है। लेकिन अगर आप गीली मिट्टी से बने हुए इस पॉट में कुछ भी डालेंगे तो ये टूट जाएगा। लेकिन जब ये आग में पक जाता है तो ये पानी डालने से टूटता नहीं है। और आपने देखा होगा कुछ जगहों पर चाय भी इसमें पी जाती है और कुछ लोग इसमें अपने घर का पिकल रखते हैं, अचार रखते हैं। और इसके अलावा कुछ लोग जो है इसमें जो वेस होते हैं, गुलदस्ते होते हैं, उसमें अपने फ्लावर्स लगाते हैं। ये पिक्चर में आप देख पा रहे हैं कि ये पॉटर जो है ये पॉट बना रहा है और इनके जो फैमिली मेम्बर्स होते हैं ना, वो इस पर कलर्स भी करते हैं। आपने देखा होगा मार्केट में बहुत ही कलरफुल पॉट्स मिलते हैं। और इसके अलावा आपको पता है जो आप दीपावली पे दियाज जलाते हैं ना, वो भी क्ले से ही बनते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि फिर क्या हुआ। In the pot, I will get water from the river. With cold water, I will wash my beak. Eating the egg is what I seek. तो ये जो क्रो था ना, ये पॉटर के पास गया और इसने कहा कि प्लीज़ मुझे पॉट दे दो। इस पॉट में मैं नदी से पानी भरूंगा और उस पानी से मैं अपनी बीक को, चोंच को धोऊंगा, क्योंकि उसको क्या खाना है, उसको एग खाना है। The potter said, but how do I make a pot? Go and get some clay from the clay pit. Potter ने कहा, लेकिन मैं तुम्हें पॉट कैसे दे सकता हूँ? पहले तुम क्ले पिट से क्ले लेकर आओ। ये जो होता है ना, ये होती है क्ले पिट, यहाँ से क्ले निकाली जाती है। जो पॉटर होते हैं ना, वो इस क्ले से पॉट बनाते हैं। Bhanate went to the clay pit and said to it, O clay pit, please give me some clay. Bhanate जो था, भनाटे कौन था? Yes, Bhanate was a crow. Bhanate एक कौवा था। वो क्ले पिट के पास गया और उसने कहा, ओ क्ले पिट, मुझे कुछ क्ले दे दो। मैं आपको पहले बता देती हूँ कि सॉइल कितने टाइप्स की होती है। बच्चों देखो, ये होती है सैंडी सॉइल, जिसमें रेत होती है। जब आप उसको हाथ से छूते हैं ना, तो कैसा होता है, उसको हाथ से छूने पर वो आपके हाथों पे चिपकती नहीं है। वो जब आप हाथ से मुट्ठी से नीचे गिराएंगे तो वो चमकते हुए दिखती है, धूप में बहुत शाइन करती है। और रेगिस्तान जो एरिया होता है ना, वहाँ पर सैंडी सॉइल ही पाई जाती है। और ये जो होती है ये लोइमी सॉइल होती है, इसको बलुई मिट्टी भी कहते हैं।
ये केले की फसल के लिए बहुत अच्छी होती है। और ये जो होती है ना, ये होती है क्ले सॉइल। इससे बनती है क्ले, जिससे आप पॉट बना सकते हो, वेस बना सकते हो, दीपावली के दियाज बना सकते हो। और ये जो होती है, ये होती है स्लिट सॉइल। ये वाली जो मिट्टी होती है ना, इसमें ना तो ज़्यादा सैंड होती है और ना ज़्यादा क्ले होता है। और इस मिट्टी में अगर आप पानी डालते हैं तो अच्छे से ये मिट्टी मिक्स हो जाती है और बहुत ही सॉफ्ट होती है। तो जो भनाटे था वो क्ले पिट के पास गया। उसने क्या कहा? उसने कहा मुझे कुछ क्ले दे दो। उसके बाद वो कहता है कि जो पॉटर है वो इससे पॉट मेरे लिए बनाएगा और फिर उस पॉट में मैं पानी भरूंगा और उस ठंडे पानी से मैं अपनी चोंच धोऊंगा और फिर जो मैं अंडा खाना चाहता हूँ वो मैं खाऊंगा। चलिए फटाफट से आप मुझे क्वेश्चन का आंसर दीजिए और कमेंट बॉक्स में लिख कर बताइए, भनाटे जो था वो कौन था और वो किसका एग खाना चाहता था। The clay pit said, clay pit ने कहा, but how do I dig the soil. Clay pit ने कहा कि मैं सॉइल को कैसे खोदूंगी, मुझे एक ट्रॉवल दो ब्लैक स्मिथ से ला करके। तो जो भनाटे था ना वो ब्लैक स्मिथ के पास गया और उसने उसको कहा, ओ ब्लैक स्मिथ। तो ब्लैक स्मिथ ने कहा, yes brother Bhanate, what do you want. उसने कहा तुम क्या चाहते हो। तो भनाटे ने कहा please give me a trowel. ये जो पिक्चर में आप देख रहे हैं इसको ट्रॉवल कहते हैं, इससे मिट्टी को डिग किया जा सकता है। तो फिर से उसने क्या कहा, क्रो ने, उसने कहा the clay pit will dig out the clay for with the trowel. जो क्ले पिट है वो उसमें से जो ट्रॉवल है उसकी हेल्प से मुझे क्ले देगी। फिर मैं उसको क्या करूँगा, उससे जो पॉट बनेगा उसमें पानी भरूँगा और उस ठंडे पानी से मैं अपनी बिक को धोऊंगा, चोंच को धोऊंगा और फिर मैं वही अंडा खाऊंगा जो मैं खाना चाहता हूँ। Blacksmith said, sure you can take the trowel but do remember to return it. तो ब्लैक स्मिथ ने उसे कहा कि श्योर मैं तुम्हें दे देता हूँ ट्रॉवल, लेकिन याद रखना तुम इसको मुझे वापस कर देना। भनाटे ने ट्रॉवल लिया और वो क्ले पिट के पास गया और फिर सॉइल को डग किया और कुछ क्ले ले ली। फिर पॉटर के पास गया तो पॉटर ने उसके लिए एक पॉट बना दिया। भनाटे ने उसमें वाटर फिल किया और अपनी अपनी चोंच को धो लिया। उसके बाद वो जल्दी से फुडी गुडी का एग खाने के लिए दौड़ा। तो सोचिए इसमें उसका कितना टाइम वेस्ट हुआ होगा ना, कि पहले वो कहाँ गया था। सबसे पहले वो गया था पॉटर के पास पॉट लेने। तो पॉटर ने उसको कहाँ भेजा था? उसको भेजा था क्ले पिट के पास। अब क्ले पिट ने क्या कहा था, ब्लैक स्मिथ के पास जाओ और मेरे लिए ट्रॉवल लेकर आओ। तो इसमें बहुत टाइम लग गया था। अब देखते हैं क्या हुआ होगा।
By that time the sparrow's egg hatched. इतना टाइम चला गया कि स्पैरो का जो एग था उसमें से बेबी निकल आया। A little bird came out of it and flew away and flew away. और छोटा सा बर्ड निकल आया और वो उड़ गया। फार अवे फ्रॉम भनाटे, बहुत दूर भनाटे से। ये जो कहानी है ना, ये एक भोजपुरी कहानी है और ये लिखी है अन्नपूर्णा सिन्हा ने। अब देख लेते हैं इसके क्वेश्चन आंसर्स को। Why did the crow need a pot? Crow को पॉट की क्यों ज़रूरत थी? The crow needed the pot to fill water in it so that it could wash its beak. Crow को पॉट की क्यों ज़रूरत थी? पानी भरने के लिए, ताकि वो इसमें अपनी चोंच धो सके। Who all helped the crow to make the pot? किस किस ने हेल्प की थी क्रो की पॉट बनाने के लिए? ब्लैक स्मिथ ने क्रो को ट्रॉवल दिया, उससे उसने क्या किया था? क्ले ली थी क्ले पिट से। फिर पॉटर ने क्या किया था? उस क्ले से एक पॉट बनाया था कौवे के लिए। What things did the potter need? Potter को किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है? The potter needed clay for making the pot. इसके अलावा उसको एक व्हील की ज़रूरत होती है जिसके ऊपर रख करके वो पॉट बनाता जाता है। और आप लोग पॉटर के यहाँ विजिट ज़रूर करना, आप उसको बनते हुए देखना, आपको भी बहुत मज़ा आएगा। Are there utensils made of clay in your house? Which are these? क्या आपके घर में कुछ क्ले के बने हुए बर्तन हैं? वो कौन कौन से हैं? वो सबके घरों में होते हैं, जैसे कुछ स्मॉल बॉल होते हैं, कप्स होते हैं, पॉट्स होते हैं और इसके अलावा वेस होते हैं जिसमें आप फ्लावर लगाते हैं। A bowl from a roll of clay. यहाँ पे एक एक्टिविटी है, knead some clay with water. आपको क्या करना है? क्ले बना लेनी है वाटर की हेल्प से और फिर उसको मिक्स कर देना है। आपको क्या करना है, थोड़ी सी क्ले अलग रखनी है और बाकी क्ले को हाथ में रखना है। और यहाँ पर जो है एक्टिविटी आप कैसे करेंगे है कि आपको क्या करना है, क्ले लेनी है और फिर उसको बॉल बनानी है, फिर उसमें अपना थंब डालना है, देन उससे एक बाउल बना लेना है। सेकेंड एक्टिविटी में क्या करना है, आपने जो क्ले है उसको अलग-अलग रख लेना है। पहले क्ले से आप गोल गोल बना लेंगे रोटी की तरह, उसके बाद इस तरह से, बाद में इसको इस तरह से रोल बनाएंगे, फिर उसको इस पर चिपकाएंगे। इसके साथ मैंने इसकी वीडियो अटैच कर दी है, आप उनको देख सकते हैं कि आपको ये एक्टिविटी कैसे करनी है।
A pot from a chapati of clay. Look at the picture and make a pot. इस पिक्चर को देखिए और पॉट बनाइए। इसकी एक्टिविटी भी आप देख सकते हैं। यहाँ देखिए, what will happen if you store water in these pots overnight. क्या होगा अगर आपने पूरी रात इन पॉट्स में पानी रखा? The water will become cool if stored in these pots overnight. जो पानी आप इनमें रखेंगे वो पूरी रात ठंडा हो जाएगा। We often keep water in a clay pot at home और in the school. Why do these pots not get spoiled by the water? आपको बताना है कि जो आप क्ले पॉट्स हैं उसमें पानी रखते हैं अपने घर पे भी, कभी-कभी स्कूल्स में भी रखते होंगे, तो ये जो पानी है वो गंदा क्यों नहीं होता है इन पॉट्स में? क्योंकि ये जो पॉट्स होते हैं इसमें पानी जो है स्पॉइल्ड इसलिए नहीं होता है क्योंकि वो बेक्ड किए जाते हैं सन में या फिर फायर में। This makes them strong, इससे वो स्ट्रॉन्ग बन जाते हैं। Next question, long long ago when people did not have any pots, what did those people do? बहुत लंबे समय पहले जब लोगों के पास पॉट्स नहीं होते थे तो वो क्या करते थे? वो पानी किस में फिल करके रखते थे? The people could not store food, water, milk etcetera as there were no pots. तो जो लोग होते थे वो इन चीज़ों को स्टोर करके ही नहीं रखते थे, फूड को, वाटर को, मिल्क को, क्योंकि पॉट्स ही नहीं होते थे। तो लोग जो है इधर उधर घूमते रहते थे। जब भी उनको प्यास लगती थी तो वो नदियों के किनारे जाकर रहते थे। इसलिए बहुत पुराने समय में लोग नदियों के किनारे ही अपना घर बनाते थे। इसके अलावा वो लोग कुछ पत्थर के बने हुए पॉट्स को या पत्थरों की घिसाई करके कुछ पॉट्स बना लेते थे, थोड़ा-थोड़ा चीज़ें उसमें रखते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why would people have made pots? लोगों ने जो पॉट्स हैं वो क्यों बनाए होंगे? Pots were made to store items like water and milk. They were used to keep the content cool during summers. जो पॉट्स थे वो दूध और पानी को स्टोर करने के लिए बनाए गए थे। और जो है ये गर्मियों के दिनों में इनमें जो भी आप डालते हैं, चाहे दूध डालें चाहे पानी डालें, तो वो ठंडा रहता है। नेक्स्ट है, इमेजिन करो अगर एक दिन पूरी दुनिया से ये जो पॉट्स हैं ये डिसअपियर हो जाएं, गायब हो जाए, तो तुम्हारे घर में क्या होगा? इमेजिन करना है आपको। और आप चाहें तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं। आपको ये वीडियो कैसी लगी? अच्छी लगी हो तो इसको लाइक ज़रूर कर दें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thanks for watching.